Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, आज इस वीडियो में हम राजस्थान स्टेट की एक्सपेक्टेड cutoff के बारे में बात करेंगे कि कितनी जा सकती है राजस्थान की एक्सपेक्टेड cutoff. मैं आपको इसमें first round की cutoff बताऊंगा और लास्ट राउंड की cutoff बताऊंगा। आप सब जानते हैं मैं राजस्थान स्टेट से हूं और राजस्थान की Counselling में हर बार जाता हूं, राजस्थान स्टेट को क्लोजली फॉलो करता हूं। यहाँ के पूरे जितने सारे राउंड्स होते हैं हर एक राउंड्स के पूरे आंकड़े निकाल के आपको देता हूं और वो आंकड़े हर साल एक्यूरेट जाते हैं। इसलिए जब मैं राजस्थान की Counselling में जाता हूं तो वहां लोग मेरे को इतना प्यार देते हैं कि मेरे को एक बहुत ज्यादा खुशी महसूस होती है। तो मैं राजस्थान को तो अच्छी तरह से जानता हूं कि इसकी cutoff क्या जा सकती है। इतने दिन तक मैंने वीडियो इसलिए नहीं बनाया था क्योंकि राजस्थान की cutoff बहुत ही ज्यादा जाएगी और आप लोगों का दिल टूट जाएगा, क्योंकि मेरे को बहुत अच्छी तरह से लोग फॉलो करते हैं, हर बात सच मानते हैं। जब मैं इतनी ज्यादा cutoff बताऊंगा तो आपका दिल टूट जाएगा, इसलिए मैंने ये वीडियो बनाया नहीं था पहले एक्सपेक्टेड cutoff का। लेकिन काफी लोगों की रिक्वेस्ट से, काफी कमेंट्स इस प्रकार से आए कि आप राजस्थान की cutoff का एक वीडियो डालें एक्सपेक्टेड cutoff का, तो मैं ये वीडियो डालने के लिए मजबूर हो गया। लेकिन मैं आपको बता दूं कि राजस्थान की जो इस बार की cutoff होगी वो अनएक्सपेक्टेड होगी, ये मैं आपको यहां बता देता हूं। राजस्थान स्टेट अब की बार केरला स्टेट को भी पीछे छोड़ने वाला है। जहां तक होता है सबसे पहले दिल्ली की cutoff सबसे ज्यादा जाती है, उसके बाद केरला स्टेट की cutoff जाती है, थर्ड नंबर राजस्थान का आता है। लेकिन राजस्थान इस बार केरला को भी पीछे छोड़ देगा। राजस्थान की इतनी ज्यादा cutoff जाएगी। और मैं ये पहले आपको ये भी आगाह कर देना चाहता हूं कि इस बार जो मार्क्स वर्सेस रैंक रहेगी वो बहुत ही ज्यादा रहेगी, यानी कि जो रैंक आएगी जिस मार्क्स पे स्टूडेंट की वो बहुत ज्यादा होगी, जिसकी हम आशा भी नहीं कर सकते, इतनी ज्यादा रैंक आएगी। ये मैं आपको पहले ही बता देना चाह रहा हूं। अब बात करें राजस्थान स्टेट की, तो ऑल ओवर इंडिया को देखा जाए तो राजस्थान स्टेट के स्टूडेंट का परफॉर्मेंस सबसे ज्यादा अच्छा है। यानी कि राजस्थान स्टेट का जो परफॉर्मेंस है स्टूडेंट का, बाकी सारे इंडिया के जितनी भी स्टेट है उन सबसे अच्छा परफॉर्मेंस इस साल है। इस कारण राजस्थान स्टेट की cutoff बहुत ही ज्यादा जाएगी। मैं ये कागजों में या फिर पेपर में एनालिसिस करके आपको नहीं बता रहा हूं, मैंने ऑन ग्राउंड ये सारा एनालिसिस किया है, ऑन ग्राउंड स्टूडेंट से मिला हूं मैं, उसके बाद एनालिसिस करके आपको ये मैं बता रहा हूं कि इस बार जो राजस्थान स्टेट का परफॉर्मेंस है वो बाकी स्टेट से सबसे ज्यादा है।
अब जो फैक्टर होते हैं cutoff के, राजस्थान के लिए मैं आपको अलग ही फैक्टर बता रहा हूँ। वो फैक्टर जो क्वेश्चन पेपर है, क्वेश्चन लेवल, ये सारे तो इसमें इंक्लूड हैं ही। उसके अलावा राजस्थान की हाई cutoff जाने के कारण सबसे पहले तो performance of Rajasthan state candidates जो बहुत ही अच्छा है। इस बार राजस्थान स्टेट के स्टूडेंट ने बहुत ही मेहनत की है और अच्छा परफॉर्मेंस किया है। नंबर ऑफ seat इंक्रीज की बात करें हम, राजस्थान स्टेट में पाँच कॉलेजेज जरूर ओपन हो रही हैं, पाँच कॉलेजेज जरूर इस बार ओपन हो रही हैं, लेकिन इन पाँच कॉलेजेज में जो government की सीटें आएँगी वो मात्र 175 सीट्स आएँगी। मात्र 175 सीट्स इसलिए आएँगी कि 35 सीट्स हर कॉलेज में government seat होगी और 175 सीट्स होंगी यहाँ पर, क्योंकि 15% all india quota में चली जाएँगी, 15% मैनेजमेंट में चली जाएँगी और 15 सीटें एनआरआई में चली जाएँगी, तो बचती हैं सिर्फ 35 सीटें। 100 सीट्स अगर एक कॉलेज में होती हैं तो सिर्फ 175 पाँच कॉलेजेस के अंदर सीटें आएँगी। लेकिन नंबर ऑफ स्टूडेंट इंक्रीजिंग की बात करें इस साल, तो इस साल तकरीबन 50,000 यानी 48,000 स्टूडेंट इंक्रीज हो रहे हैं। 50,000 अगर मान लें इसको, तो ये जो 175 सीट्स इंक्रीज हो रही हैं, इनका लेवल बहुत ही कम है, न के बराबर है इनका लेवल अगर इन कॉलेजों को देखा जाए तो। यानी कि जो कॉलेजें ओपन हो रही हैं उनमें जो सीटें ओपन हो रही हैं उनसे इतना ज्यादा फर्क नहीं पड़ने वाला है। 175 सीट्स पर 1 2 3, 1 2 3 मार्क्स का फर्क पड़ सकता है, इससे ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। लेवल ऑफ क्वेश्चन पेपर आप जानते हैं, इस बार का जो क्वेश्चन पेपर का लेवल है वो बहुत ही इजी मानता हूँ मैं, बहुत ही इजी है। इसके अलावा अदर फैक्टर्स और हैं। एक तो क्वेश्चन पेपर इजी है, सिलेबस रिड्यूस हो गया था। इसके अलावा राजस्थान स्टेट में दो ऐसे सिटी हैं, कोटा और सीकर, जो शिक्षा नगरी के नाम से जाने जाते हैं, उनमें स्टूडेंट अच्छी मेहनत करते हैं, अच्छा परफॉर्मेंस देते हैं। और इसके अलावा जो इस बार ऑनलाइन का जो ज्यादा रिवाज चला है, ये कोचिंग में जाने वाले स्टूडेंट भी ऑनलाइन course प्रिपेयर करके जिस टीचर की इच्छा होती है पढ़ने की, जिस टीचर का समझ में आता है वही टीचर से पढ़ लेते हैं, चाहे वो ऑफलाइन कोचिंग ही क्यों ना ले रहे हो, ऑनलाइन सीरीज लगाते हैं, ऑनलाइन क्लासेज लेते हैं जिस सब्जेक्ट का उनको समझ में आता है। इन सब कारणों से, इन सब कारणों को देखते हुए राजस्थान स्टेट की cutoff बहुत ही ज्यादा जाएगी। दिल्ली के बाद इस बार राजस्थान स्टेट का नंबर होगा। मैं राजस्थान से हूं, राजस्थान से हर एक बच्चे से मिलता हूं, ऑल इंडिया के बच्चों से भी मेरा यूट्यूब के जरिए कांटेक्ट है, वैसे भी फोन से कांटेक्ट है। तो पूरे ऑल इंडिया का जब एक एनालिसिस मैंने किया है, उसमें राजस्थान स्टेट का परफॉर्मेंस इतना ज्यादा है, इतना ज्यादा है कि आप ये cutoff सुनकर के चौंक जाएँगे। तो आइए आपको मैं पहले first round की cutoff बता देता हूं। first round की cutoff एक बार देख लेते हैं क्या जाएगी राजस्थान स्टेट की first round की cutoff. अब राजस्थान स्टेट में दो प्रकार की सीटें होती हैं, एक government seat होती है और दूसरी पेमेंट seat होती है। तो पहले हम government seat की cutoff की बात कर लेते हैं। तो government seat में सबसे पहले हम देखें तो UR category UR category 645 marks cut off रहेगी। यूआर कैटेगरी की first round की cutoff, ये जो मैं आपको बता रहा हूं ये first round की cutoff है, 645 cutoff रहेगी इस बार first round में। ओबीसी कैटेगरी की बात करें तो 643 दो मार्क्स डाउन जा सकती है, ईडब्ल्यूएस की 640 और एमबीसी की 615, एससी कैटेगरी की 535, एसटी कैटेगरी की 525, एसटीए की 380 cutoff रह सकती है। इससे डाउन जाने की मेरे को बिल्कुल पॉसिबिलिटी नहीं लग रही है। मैं इतने स्टूडेंट्स का एनालिसिस कर चुका हूं, उनका पेपर का मिल चुका हूं, कोचिंग्स में जा चुका हूं, स्टूडेंट के घर जा जा करके मैंने वहां उनके क्वेश्चन पेपर से एनालिसिस किया है, कितने मार्क्स आ रहे हैं, पिछले साल किन बच्चों के कितने मार्क्स आए थे, इस बार उन्होंने कितना प्रोग्रेस किया है, हर साल कितना प्रोग्रेस करते हैं, तो इस साल इतना ज्यादा परफॉर्मेंस है उन बच्चों का जिसकी हम कल्पना भी नहीं कर सकते। जो सोच रहे हैं उससे कहीं ज्यादा होने वाला है। अब बात करते हैं हम पेमेंट seat की, एक बार और बात कर लेते हैं। पेमेंट seat की cutoff भी मैं आपको बता देता हूं। पेमेंट seat वाले स्टूडेंट काफी निराश होंगे ये first round की cutoff देख करके, काफी निराश होंगे। first round में यूआर कैटेगरी 605, ओबीसी 600, ईडब्ल्यूएस 595, एमबीसी 575, एससी 400, एसटी 400 और एसटीए में सभी कैंडिडेट्स का सिलेक्शन हो जाता है। पेमेंट seat की cutoff है ये। मेरी अब आपको ये cutoff बहुत ही ज्यादा लग रही होगी। मैं आपसे बात करते हुए जब आप ये मेरा वीडियो देख रहे हैं तो आप मेरा ये चेहरा देख के अच्छा नहीं लग रहा होगा, क्योंकि आपने आशा बहुत कर रखी होगी, लेकिन ये सच्चाई है। लेकिन आपको निराश नहीं होना है अभी, ये तो first round की cutoff है, इसमें second राउंड और फिर लास्ट राउंड होता है थर्ड राउंड। राजस्थान में थर्ड राउंड लास्ट राउंड ही होता है, उसके बाद सीटें नहीं बचती, तो थर्ड राउंड की cutoff डाउन जाएगी। इसलिए मैं आपको निराश नहीं कर रहा, आप निराश नहीं हो इसमें, ये कि इतनी सारी cutoff बता दी है मैंने। तो आइए देख लेते हैं एक बार थर्ड राउंड की कितनी cutoff जा सकती है। तो थर्ड राउंड की cutoff जाने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप Counselling के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं, जैसे राजस्थान स्टेट की Counselling की जानकारी लेना चाहते हैं तो स्टेट की बुक अवेलेबल है, ऑल इंडिया की जानकारी लेना चाहते हैं तो ऑल इंडिया की बुक अवेलेबल है, ayush वेटनरी की जानकारी लेना चाहते हैं तो ayush वेटनरी की, ये तीन प्रकार की बुक अवेलेबल है। आप इसको इस हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर सकते हैं। इनमें मैंने बहुत कुछ दे रखा है। ऑल इंडिया की बुक है, उसमें ऑल इंडिया 15% AIIMS, JIPMER DU, Deemed University को बहुत अच्छी तरह से समझाया गया है। Central Pool Quota, इनमें round wise, category wise cut off दे रखी है, जिसमें आप 15 मार्क्स ऐड करके देख सकते हैं कि आपका कहाँ नंबर आ सकता है, आपको कौन सी कॉलेज मिल सकती है। इस प्रकार से चॉइस लिस्ट दे रखी है जिससे आप चॉइस फिल कर सकते हैं हेल्प लेकर के। cutoff दे रखी है प्रीवियस 4 ईयर की, फ्लो चार्ट से मैंने समझा रखा है कैसे Counselling की जाती है।
state quota की बुक में भी सेम फैसिलिटी अवेलेबल है। हर एक स्टेट के बारे में समझा रखा है, खास करके राजस्थान स्टेट के बारे में तो हर चीज दे रखी है उसमें। इसके बाद कॉलेज वाइज cutoff, हर एक स्टेट के बारे में Counselling प्रोसेस के बारे में समझा रखा है, कैसे आपने चॉइस फिल करनी है, डॉक्यूमेंट्स क्या रिक्वायरमेंट है। ऐसे ही ayush वेटनरी में भी cutoff वगैरह दे रखा है। आपने डाउनलोड करना है तो इस हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है इन तीनों बुक्स का, और हमारी वेबसाइट भी chopra education डॉट इन से आप डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जब आप मोर पर क्लिक करेंगे यहाँ पर तो ये बुक का लिंक आपको मिल जाएगा। जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे, जो मोबाइल नंबर देंगे उस पर हम आपसे कॉन्टैक्ट कर लेंगे। आप हमारी पेड सर्विस भी ले सकते हैं, वेबसाइट से ऐसे आप डाउनलोड कर सकते हैं। जिस बुक की रिक्वायरमेंट है उस पर आप क्लिक करें, डाउनलोड पेज पर आप पहुँच जाएँगे। अब बात करते हैं लास्ट राउंड की cutoff. आपको इतना ज्यादा मैंने निराश कर दिया है, आपने बहुत ज्यादा आशाएँ रखी होंगी कि इतनी cutoff जा सकती है, ये हो सकता है। तो देखो first round और लास्ट राउंड का हम कंपेयर करें तो इसमें 10 मार्क्स डाउन जाने की पॉसिबिलिटी है। first round में मैंने आपको 645 बताया है, तो second राउंड में 635 से डाउन जाने की पॉसिबिलिटी तो लग नहीं रही है। ये जनरल कैटेगरी की cutoff है। रीजन इसका यह है कि राजस्थान स्टेट के कैंडिडेट राजस्थान को नहीं छोड़ना चाहते हैं। दूसरी ओबीसी की बात करें तो 623 लास्ट राउंड यानी थर्ड राउंड में जा सकती है। ईडब्ल्यूएस में थोड़ा सा डाउन जाता है काफी, 627 जा सकती है। एमबीसी में ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, 610 cutoff जा सकती है। यहाँ मैं आपको एमबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए एक बात यहाँ बता देना चाहता हूँ कि जो गर्ल्स कैंडिडेट हैं, जो गर्ल्स कैंडिडेट हैं उनमें एमबीसी में तो cutoff बहुत ज्यादा डाउन जाती ही जाती है, ईडब्ल्यूएस में भी cutoff डाउन जाती है। तो यहाँ मैं ये बॉयज की cutoff ही बता रहा हूँ। ईडब्ल्यूएस और एमबीसी में गर्ल्स कैंडिडेट की cutoff काफी डाउन जाएगी। हालाँकि ओबीसी, यूआर इनमें तो एक दो मार्क, एक मार्क्स का फर्क पड़ सकता है, नहीं तो नहीं पड़ता है, लेकिन इन दो कैटेगरी में, इन दो कैटेगरी में काफी फर्क पड़ता है गर्ल्स कैंडिडेट में। एससी की cutoff 520, एसटी की 500 और एसटीए की 380 cutoff जा सकती है। एसटीए में फर्क नहीं पड़ता इस रैंक में, बहुत कम फर्क पड़ता है थर्ड राउंड में, क्योंकि एसटीए में जब cutoff डाउन जाती है तो इन स्टूडेंट को और कहीं तो seat मिलनी नहीं है और ये यहाँ ही seat लेंगे राजस्थान में, तो 3 नंबर या 5 नंबर का फर्क पड़ सकता है, इससे ज्यादा फर्क नहीं पड़ता है। तो ये तो थी government कोटा की लास्ट राउंड की cutoff कंपैरिजन first round के। अब हम एक बार पेमेंट सीट के बारे में देख लेते हैं। तो पेमेंट सीट की बात करें इसमें, तो पेमेंट सीट यूआर कैटेगरी में जहाँ मैंने आपको बताई थी कि 605 जाएगी, वहाँ 590 cutoff जा सकती है। यहाँ 15 मार्क्स का फर्क पड़ सकता है, लेकिन इससे डाउन जाने की पॉसिबिलिटी नहीं है, क्योंकि पेमेंट आजकल हर कोई देने के लिए तैयार है। ओबीसी कैटेगरी 600।
मैंने आपको first round में बताया था, ये 585 cutoff जा सकती है लास्ट राउंड में पेमेंट की। ईडब्ल्यूएस में 580 जा सकती है, एमबीसी में 550 जा सकती है। फिर से बता देता हूं, इनमें गर्ल्स कैंडिडेट में काफी डाउन cutoff जाएगी पेमेंट में। एससी कैटेगरी में 400 फर्स्ट में थी, लेकिन थर्ड राउंड में 295 जा सकती है। एसटी में भी 400 मान के चलते हैं हम, ये 280 जा सकती है इसमें। इन दोनों में इतना फर्क क्यों है, इसका रीजन मैं आपको बता देता हूं। 100 से भी ज्यादा डिफरेंस होता है first round और लास्ट राउंड में एससी एसटी कैंडिडेट्स में। हालांकि एमबीसी और ईडब्ल्यूएस में भी फर्क होता है इसमें, फर्स्ट और लास्ट राउंड में पेमेंट seat पर। यह इसलिए होता है कि यहां 300 के नियर बाई, अब की बार तो 350 के नियर बाई एनआरआई की सीटें हैं, वो एनआरआई की सीटें कन्वर्ट हो जाती हैं पेमेंट seat में। पहले ऐसा हुआ करता था 2023 से पहले, ये जो एनआरआई की सीटें थी ये सारी की सारी सीटें जनरल कैटेगरी में कन्वर्ट होती थी। इससे इन दो कैटेगरियों को फायदा होता था, यूआर और ओबीसी को। इसके अलावा इनको बहुत कम फायदा होता था, बल्कि इनको तो फायदा होता ही नहीं था। MBC, SC, ST, STA candidate को बिल्कुल फायदा नहीं होता था 2022 तक एनआरआई की जो सीटें कन्वर्ट होके आती थी उसमें। लेकिन 2023 से ये रूल लागू हो गया कि जो ये सीटें आएंगी एनआरआई की वो कैटेगरी में डिस्ट्रीब्यूट होंगी, ये सभी कैटेगरी को उनके रिजर्वेशन के अकॉर्डिंग डिस्ट्रीब्यूट की जाएगी। इसके कारण ये सीटें इन इनको काफी सीटें मिल जाती हैं पेमेंट की, इन तीन कैटेगरी को, ईडब्ल्यूएस को भी मान लो आप, लेकिन इन तीन कैटेगरी को काफी सारी सीटें मिल जाती हैं और इनमें फायदा होता है एससी, एसटी, एमबीबी, एमबीसी कैटेगरी को। इससे, इसके कारण इन तीनों की cutoff काफी डाउन जाती है, 100 मार्क्स डाउन चली जाती है। और इस बार मैं सोचता हूं कि 35 जो मैनेजमेंट की सीटें आएंगी उसमें 15% जो एनआरआई की सीटें आएंगी 5 कॉलेजेस में, तो ये 150 तक भी फर्क पड़ सकता है। कैटेगरी वाइज अगर ये हुई इस बार भी पिछली बार की तरह, तो इनमें एससी एसटी की पेमेंट seat में काफी डाउन cutoff देखने को मिलेगी आपको। रीजन मैंने आपको बता दिया है। एसटीए में सारी सीटें जो पेमेंट की होती हैं वो खाली ही चली जाती हैं, वैकेंट चली जाती हैं, वो एसटी कैटेगरी में कन्वर्ट होती हैं। कभी-कभी ऐसे देखने को मिलता है कि पेमेंट में एसटी कैटेगरी की cutoff भी एससी से ज्यादा चली जाती है, लेकिन ये कभी-कभार होता है, इस बार होने के चांसेस नहीं है, क्योंकि एसटीए की सीटें भी आएंगी एसटी कैटेगरी में और एनआरआई की सीटें भी आएंगी, खुद की सीटें भी होती हैं मैनेजमेंट में, तो इस बार तो ये देखने को नहीं मिलेगा। तो ये cutoff है थर्ड राउंड की। थर्ड राउंड में इतनी cutoff जा सकती है पेमेंट seat की और government seat की cutoff मैंने आपको बता दी है। इस प्रकार से ये cutoff जा सकती है।
तो हालाँकि मैं आपने जो आशा कर रखी थी उस आशा के मुताबिक अभी तो खरा नहीं उतर रहा, क्योंकि ये cutoff तो आपको बहुत ही ज्यादा लग रही है, लेकिन जब Result आएगा, राजस्थान का first round का Result आएगा, हर बार की तरह जो मेरी cutoff है वो बिल्कुल एक्यूरेट जाने की पॉसिबिलिटी है। तो आपको बिल्कुल भी निराश नहीं होना है, पैनिक नहीं होना है, क्योंकि राजस्थान के कैंडिडेट ऑल इंडिया में जाएँगे। जिनको राजस्थान में seat नहीं मिलेगी वो कैंडिडेट ऑल इंडिया में जाएँगे और ऑल इंडिया की ज्यादा से ज्यादा सीटें राजस्थान के कैंडिडेट ही ऑक्यूपाई करेंगे, क्योंकि इस बार राजस्थान के कैंडिडेट का परफॉर्मेंस ज्यादा है। यहाँ सीटें कम इंक्रीज हो रही हैं, स्टूडेंट ज्यादा हैं, परफॉर्मेंस ज्यादा है, लेकिन बाकी स्टेट्स में सीट्स काफी ज्यादा ओपन हो रही हैं, स्टूडेंट इंक्रीज भी हो रहे हैं बाकी स्टेट में, लेकिन उनका परफॉर्मेंस मैं इतना नहीं मानता जितना राजस्थान स्टेट का परफॉर्मेंस है। तो फिर भी राजस्थान स्टेट कैंडिडेट्स को निराश होने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि ऑल इंडिया उनके लिए अच्छा विकल्प हो सकता है जिनको राजस्थान स्टेट में seat नहीं मिलेगी, तो आप ऑल इंडिया से seat ले सकते हैं। ऑल इंडिया के बारे में मैं पहले ही बता चुका हूं, 620 से ऊपर cutoff जाने की पॉसिबिलिटी है इस बार इंडिया ऑल इंडिया में जनरल ओबीसी कैटेगरी की cutoff. और रैंक का वीडियो मैं ऑलरेडी पब्लिश कर चुका हूं, मार्क्स वर्सेज रैंक मैंने डाल दी है वीडियो में कि कितने मार्क्स पर इस बार कितनी रैंक आ सकती है। अगर आपने नहीं देखा, आप चैनल सर्च करके देख सकते हैं कि कितने मार्क्स पर इस बार कितनी रैंक आ सकती है। ये मेरा खुद का एनालिसिस है, एनालिसिस तकरीबन ठीक होता है, मैं ये नहीं बोलता कि 100% एक्यूरेट ही जाता है, कभी कभार मैं गलत भी हो जाता हूं, कभी आंकड़े गलत भी होते हैं, लेकिन मेरे आंकड़े बाकियों से बिल्कुल सही होते हैं, बाकियों से बिल्कुल एक्यूरेट होते हैं। जो बाकी यूट्यूबर्स हैं, जो बाकी cutoff प्रेडिक्ट करते हैं, उनसे बिल्कुल सटीक आंकड़े जाते हैं, यानी कि मैं नजदीक पहुँचता हूं उस स्कोर के जो स्कोर एक्चुअल रहता है। तो मिलेंगे नई जानकारी के साथ, आपको फिर से अच्छी अच्छी बातें बताई जाएँगी, अच्छा Counselling के बारे में नॉलेज दिया जाएगा। हालाँकि पांच साल से जो मैं नॉलेज देता आ रहा हूं, मेरे इस नॉलेज से काफी तो काउंसलर बन चुके हैं, काफी सारे काउंसलर बन चुके हैं और काफी लोगों ने मेरे चैनल से सुन के, मेरी बुक्स परचेज करके, अपने बच्चों की Counselling करवा के, अपने आप Counselling करवा के अच्छी कॉलेज दिलाई है। उनका मेरे को जब क्रेडिट मिलता है, मेरे को जब ये बातें सुनने को मिलती हैं, वो लोग मेरे से मिलते हैं, तो मेरे को एक बहुत बड़ी खुशी होती है। और इसी खुशी और प्यार के साथ मैं आपसे रहना चाहता हूं। फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए मैं Harsahay चोपड़ा आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।